मार्केट में ताज़े हरे भरे मटर आ रहे हैं तो मैं आपके साथ मटर की एक न्यू recipe शेयर कर रही हूँ, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली है। और इसके साथ ही मैं स्पेशल एक टमाटर की चटनी भी बनाऊँगी। तो guys, welcome to kitchen king vlog. तो चलिए हम recipe बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएँगे टमाटर की चटनी। गैस पे मैंने एक बर्तन में पानी रख दिया है और इसमें मैंने चार लाल लाल टमाटर डाल दिए हैं और सात आठ कलियाँ मैं इसमें लहसुन की डाल दूँगी। टमाटर यहाँ पे हो सके तो लाल ही लेने हैं। अब पानी में अच्छा सा बॉईल आ चुका है और इनका छिलका टमाटर का उतरने लगा है, तो यही इंडिकेशन है। तो इस टाइम पे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमारे सारे टमाटर अच्छे से पक चुके हैं, तो इनको निकाल लेंगे एक छलनी में। तो मैंने टमाटर को छलनी में निकाल लिया है। अब इनको निकाल देंगे हम एक प्लेट में और इनका छिलका हम उतारेंगे। तो इस तरीके से इनका छिलका बड़ी ही आसानी से उतर जाता है। हम यहाँ पर एक चाकू लेंगे और इनके हम बीच में से इस तरीके से पीसीज कर लेंगे। इस तरीके से करने से टमाटर जल्दी से ठंडे भी हो जाएंगे और पीसने में भी इन्हें आसानी रहेगी। अब हम इन सभी को मिक्सर जार में डाल देंगे और इनका एक अच्छा सा पेस्ट हम यहाँ पर बना लेंगे। तो यहाँ पर हमें टमाटर को अच्छे से पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक अच्छा सा टमाटर का पेस्ट बना लिया है। अब हम इसको एक छलनी में छान लेंगे ताकि इसमें जो भी छिलका या मोटा पीसेस रह गया हो वो छलनी में ही निकल जाए। तो एक बाउल पे इस तरीके से छलनी लगाएंगे और इस तरीके से चम्मच से सारा पल्प हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम गैस पे एक पैन रख लेंगे। इसमें एक चम्मच हम तेल डाल लेंगे। इसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और थोड़ी सी हम हींग डाल देंगे और इसको तड़कने देंगे। अब हमने जो टमाटर का पेस्ट तैयार किया है वो भी इसमें डाल देंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से हम पकाएंगे। कंटिन्यू इसको हमें चलाना है। तो दो मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे नमक डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पे काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पे चाट मसाला डालेंगे और इसको भी हम अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे। यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डालना बहुत ही ज़रूरी है, इससे चटनी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आधा चम्मच हम यहाँ पे अजवाइन डाल देंगे और इसको भी हम अच्छे से पकाएंगे। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है और इसको हमें अच्छे से पका लेना है।
तो अब चटनी में थिकनेस देने के लिए हम यहाँ पे एक कटोरी में आधा चम्मच हम कॉर्नफ्लावर लेंगे और इसमें पानी डाल के हम इसका एक घोल तैयार करेंगे। घोल में लंग्स नहीं रहने चाहिए, तो इसको हमें अच्छे से इस तरीके से हमें फेंट लेना है और इसको घोल को हम डाल देंगे चटनी के अंदर। इसकी जगह आप अरारोट पाउडर का घोल भी यहाँ पर डाल सकते हो। तो हमें इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। कॉर्नफ्लावर का घोल डालने से चटनी में बहुत ही अच्छी थिकनेस आती है और चटनी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। आप इस चटनी को समोसा, कचौरी और वड़े के साथ भी खा सकते हो। तो अब हम इसमें डाल लेते हैं आधा चम्मच चीनी। तो चीनी डालना भी यहाँ पे बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारी चटनी इससे बहुत ही टेस्टी बनती है और इसको भी हमें थोड़ी देर के लिए चला लेना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारी चटनी बन गई है, एकदम परफेक्ट चटनी बनी है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद। तो चलते हैं हम अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो एक मिक्सिंग बाउल में हम एक कटोरी मैदा डाल देंगे और आधा कटोरी हम यहाँ पे चावल का आटा ले रहे हैं। चावल के आटे की जगह आप सूजी का भी यूज कर सकते हो। आधा कटोरी हम इसमें दही ऐड कर रहे हैं, दही फ्रेश होना चाहिए। और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक अच्छा सा हम घोल तैयार करेंगे। तो इसमें लंग्स बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। तो इसको हमें इस तरीके से अच्छे से फेंट लेना है। तो हमने इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। तो चलते हैं अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी मटर लिए हैं। मटर को हम डाल देंगे एक मिक्सिंग जार में और इसको हम पीस लेंगे। तो मटर को हमें एकदम बारीक नहीं पीसना है, इसका हमें इस तरीके से दरदरा पेस्ट तैयार करना है। तो अब हम इस मटर के पेस्ट को डाल देंगे मैदे वाले बटर में। तो चलिए इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरीके से हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसको हमें कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब हम इसमें कर देते हैं कुछ मसाले ऐड। तो यहाँ पर मैं आधा छोटी चम्मच काली मिर्च डाल रही हूँ, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा चम्मच मैं यहाँ पर जीरा डाल रही हूँ और दो से तीन कटी हुई हरी मिर्ची ऐड कर रही हूँ और आधा चम्मच मैं इसमें अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ। तो इसको भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं यहाँ पर दो उबले हुए आलू ले रही हूँ। तो आलू को मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था।
मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है। आप आलू को वैसे भी मैश करके डाल सकते हैं, लेकिन आलू में मोटे पीसेस नहीं रहने चाहिए। अब हम इनको हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको यहाँ पर हाथ का यूज़ करना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमें यहाँ पर इडली जैसा बैटर तैयार कर लेना है। अब हम इसको कवर करके 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। तो 10 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच बेकिंग सोडा यानी खाने वाला सोडा या मीठा सोडा भी बोल सकते हैं आप, वो इसमें डालेंगे और इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। को बनाने का तरीका, एक कटोरी में पानी लेंगे, उंगलियों को पानी में डिप करेंगे और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा बैटर उठाते हुए हम कढ़ाई में तेल में डालेंगे हम। गैस पे मैंने कढ़ाई में तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था तो जिस तरीके से हम पकौड़ियाँ उतारते हैं उस तरीके से हमें थोड़ा थोड़ा ये बैटर इसमें डाल देना है और इसको हमें धीरे धीरे इस तरीके से पलट लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है। तो इस तरीके से हम धीरे धीरे करते हुए इनको उलट पुलट करेंगे और इनको अच्छे से हम गोल्डन सुनहरे होने तक पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं इनका कलर चेंज हो गया है। तो ये हमारे अच्छे से पक चुके हैं। तो हम इनको निकाल लेंगे एक छलनी में। आप इस नाश्ते को मटर की पकौड़ियाँ भी बोल सकते हो। तो इस मटर की पकौड़ियों को हम निकाल लेंगे एक छलनी में और अब हम इसको निकाल देंगे एक प्लेट में। इसी प्रोसेस से हम सारी पकौड़ियों को फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सबको फ्राई कर लिया है। अब हम इसको सर्व करेंगे स्पेशल चटनी के साथ। तो ये मटर का बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता है। तो इसको हम खाएंगे स्पेशल चटनी के साथ। तो आज की आपको ये मटर की recipe कैसी लगी? अगर recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।